इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Samsung Phone Me Screenshot Kaise Liya Jata Hai, यानी कि Samsung Mobile Me Screenshot Kaise Liya Jata Hai. मेरे पास सैमसंग का फ़ोन है, मैं आपको दिखाता हूँ। मेरे पास ये सैमसंग का फ़ोन है, तो आप देख सकते हैं ये सैमसंग का है, प्रॉपर लिखा भी यहाँ पे। अब इसमें स्क्रीनशॉट कैसे लेंगे मैं आपको बताता हूँ। मैं आपको इसके दो तरीके बताता हूँ। तो अगर आपके पास थोड़ा पुराना सैमसंग का फ़ोन है तो अलग तरीका है, अगर नया तरीका है तो अलग तरीका है। आपको अपना पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन देखना है कहाँ पर है। आपको इन दोनों पर फिंगर रखनी है और थोड़ी देर तक दबाए रखना है, आपका स्क्रीनशॉट हो जाएगा। पर अगर आपका फ़ोन नया है तो आपको इन दोनों बटन पर उंगली रखनी है और उसे झटके से दबा के छोड़ देना है, आपका स्क्रीनशॉट हो जाएगा। आप देख सकते हैं मेरा फ़ोन थोड़ा नया है, दो साल पुराना है बस। अगर आपका फ़ोन चार पाँच साल पुराना है तो आपको बटन दबाए रखने हैं तीन या चार सेकंड तक, ये वरना झटके से दबाइए, ऐसे करके छोड़ दीजिए, स्क्रीनशॉट हो जाएगा। वरना आप एक एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन में यहाँ पे पावर बटन काम नहीं कर रहा या स्क्रीनशॉट नहीं हो रहा तो आप यहाँ पे सर्च करें screenshot touch, screenshot touch search करें, इसको इंस्टॉल कर लीजिए। मैं इसको इंस्टॉल करता हूँ और इसे यूज़ कैसे करना है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। थोड़ा सा वेट करते हैं, करीबन छः एम बी का एप्लीकेशन है, ये ज़्यादा बड़ा नहीं है। इससे आप एक बार में स्क्रीनशॉट ले पाओगे, आपको ज़्यादा सेटिंग नहीं करनी पड़ेगी। तो इंस्टॉल हो गया है। इसे यूज़ कैसे करना है वैसे लिखा है यहाँ पे, पर मैं आपको फिर भी बता देता हूँ। तो यहाँ पे मैं इसे ओपन करता हूँ। ओपन पे टच करने के बाद आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। ओके पे टच करना है, स्टार्ट कैप्चर मॉनिटरिंग करना है, अलाउ करना है। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन का नाम मिलेगा तो उसे अलाउ कर दीजिए। नीचे की तरफ जाके स्क्रीनशॉट टच नाम से, तो मैं देखता हूँ यहाँ पे ये रहा, इसे चालू कर दीजिए, बैक कर दीजिए। यहाँ पे स्टार्ट हो गया है ये। आपको एक कैमरे का आइकन मिल जाएगा। अब जहाँ का स्क्रीनशॉट लेना है देखिए, तो मुझे यहाँ पे एक एप्लीकेशन है, यहाँ पे कॉन्टैक्ट, मैं इसका स्क्रीनशॉट लूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट आ रहा है। तो यहाँ पे मैं इसको टच करता हूँ, मेरा स्क्रीनशॉट हो गया। आप देख सकते हैं। मैं दोबारा टच करूँगा तो दोबारा टच हो जाएगा। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में।